नमस्ते दोस्तों, मैं आरोही Aarohi किचन पर आप सभी का दिल से स्वागत है। आज मैं लेकर के आई हूँ, ये लड़कों के लिए भी है, लड़कियों के लिए भी है। हमारे होंठ सर्दियों में फट जाते हैं, किसी किसी के होंठ काले पड़ जाते हैं। पहले कारण जान लेते हैं। बहुत सारे लड़कियाँ लिपस्टिक लगाती हैं, औरतें, इससे भी हमारे होंठ काले पड़ जाते हैं और फटने लगते हैं। धूम्रपान करने से भी, यानी कि सिगरेट पीने से भी हमारे होंठ काले पड़ जाते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम इसको अच्छा करने के लिए, पिंकी एहसास देने के लिए नेचुरल तरीके से एक रेमेडी लेकर के आए हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमने लिया है स्क्रब। पहला स्टेप होगा हमारे होठों के लिए, जो ऊपर की पपड़ी जो होती है उसको हल्के से स्मूथ से स्क्रब करेंगे तो बहुत ही अच्छा है चुकंदर। तो यहाँ पे हम लेंगे चुकंदर, गाजर और संतरा। यहाँ पे हमने नींबू स्किप किया है। संतरा तीनों का हमें जूस तैयार करके रख लेना है। तो यहाँ पे हमने कटोरी में तीनों का जूस तैयार करके रखा है। सूजी लिया है एक चम्मच, बादाम पाउडर हमने लिया है दो चम्मच, और यहाँ पे हमने मक्खन लिया है और चीनी लिया है। तो देखिए स्क्रब तैयार करेंगे। स्क्रब तैयार करने के लिए तो चलिए हम पहला स्टेप तैयार करते हैं स्क्रब। सारे आपने अच्छे से देख लीजिए। तो इस कटोरी में हमने लिया है चीनी, शहद, सूजी, एलोवेरा जेल और बादाम पाउडर और सारे जो चुकंदर, गाजर, संतरे का रस था वो ले लिया है। तो आपने अच्छे से समझ लिया कि यहाँ पे हमने लिया है चीनी, शहद, सूजी, एलोवेरा जेल और बादाम पाउडर और चुकंदर, गाजर, संतरे का रस। सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे। हमने तुरंत प्लांट से एलोवेरा जेल लिया था। आप मार्केट का भी एलोवेरा जेल ले सकते हैं, लेकिन जब भी आप प्लांट का एलोवेरा जेल यूज करते हैं तो उसे चार पांच पानी धुल लीजिएगा। तो अच्छे से इसको हम मिक्स करेंगे और ये हमारे होठों के लिए भी और चेहरे के लिए भी इसको फ्रिज में रख दें, ये चार पाँच दिन तक ख़राब नहीं होता, एक हफ्ते तक भी रख सकते हैं। लेकिन थोड़ा सा ही फ्रेश बनाएं, फ्रेश ही यूज करें। तो इसे चेहरे पर भी आप यूज करें और अपने होठों पर भी कर सकते हैं। ये मेन होठों के लिए हमने बताया, लेकिन ये हमारे चेहरे पर भी बहुत अच्छा पिंकी एहसास देगा। तो चलिए अब हम यहाँ पे अपने Lip Balm तैयार करते हैं। यहाँ पे चुकंदर, गाजर, संतरा सभी को हमने एक साथ लिया है, उसके रस को ले लेते हैं। नींबू हमने स्किप इसलिए किया है, थोड़े से वो होठों को ड्राई करेगा, इसलिए संतरा बहुत अच्छा, मैं अपने हर रेमेडी में संतरा ही यूज करती हूँ। अब बादाम पाउडर ले लेंगे। कितनी क्वांटिटी में तैयार करना है वो आप देख लीजिए। तो यहाँ पे हमने एक चम्मच बादाम पाउडर ले लिया और कुछ बटर लिया है।
लेकिन यहाँ पे आप बटर नहीं है तो आप मलाई ले सकते हो। इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। देखिए कितना पिंकी, कितना प्यारा बन के तैयार हो गया है। तो देखिए अब हम इसको अपने डिब्बी में स्टोर करके रख लेंगे। हमारे पास पहले से पड़ा हुआ है तो हम आप लोग को दिखाते हैं। हमारे होंठ कितने अच्छे और पिंकी बन जाते हैं, बहुत ही प्यारा। तो देखिए ये कितना अच्छा हमारा रेमेडी बन के तैयार हो गया है। तो चलिए पिंकी एहसास हमारे होठों को दीजिए, चेहरे पर भी इसे लगा सकते हैं। ये आप कितना रात को सोते समय अपने होठों और चेहरे पर लगाइए, देखिए एकदम नेचुरल पिंकी एहसास हो जाएगा आपका। खुद आप हमें कमेंट करके कहेंगे ये सौ प्रतिशत कारगर है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you so much. Video को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस।